Hello students, welcome to the next class of ratio and proportion. West Bengal Madhyamik class का मैथमेटिक्स क्लास है ये। RATIO AND PROPORTION का इससे पहले दो क्लास हमारा हो चुका है, ये थर्ड क्लास है। हमने हर क्लास में कुछ क्वेश्चन सॉल्व किए थे और उससे रिलेटेड कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी मैंने आपको दिया है घर में प्रैक्टिस करने के लिए। सेम वे इस क्लास में भी हम कुछ अलग टाइप के क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे जो हमने पिछले क्लासेस में नहीं किया था और इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस भी मैं आपको दूंगा। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन आपको ऑलरेडी स्क्रीन पे दिख रहा है और ये दो बार आ चुका है माध्यमिक एग्जाम में। तो क्वेश्चन है वो if x by b plus c is equal to y by c plus a is equal to z by a plus b, then prove that a by y plus z minus x is equal to b by z plus x minus y is equal to c by x plus y minus z। ठीक है, तो लास्ट क्लास के क्वेश्चन की तरह ये क्वेश्चन भी कुछ आपको बड़ा सा दिख रहा है, है ना। तो सॉल्यूशन करने के बाद पता लगेगा कि कितना इस क्वेश्चन पे दम था। तो स्टार्ट करते हैं question. X by b plus c is equal to y by c plus a is equal to z by a plus b, ये गिवन है। ठीक है, let x by b plus c is equal to y by c plus a is equal to z by a plus b is equal to हम मान लेंगे is equal to some value which is equal to k। ठीक है, now x by b plus c is equal to k होने से x का वैल्यू क्या आएगा, x is equal to आएगा k into b plus c, है ना। अगर x by b plus c is equal to k रखते हैं तो x का वैल्यू क्या हो जाएगा, k into b plus c। उसके बाद y का वैल्यू क्या होगा, y का वैल्यू होगा k into c plus a and z का वैल्यू क्या हो जाएगा, z is equal to हो जाएगा k into a plus b। ये तीन वैल्यू आपको मिलेगा। अभी हम लोग क्या करेंगे, ये y plus z minus x, z plus x minus y, x plus y minus z, ये तीनों का वैल्यू निकालेंगे और आ, उसके बाद हम लोग कंपेयर करेंगे कि क्या होता है। तो पहले y plus z minus x इसका वैल्यू निकालते हैं। ठीक है, now y plus z minus x, ठीक है, y का वैल्यू क्या है, y का वैल्यू है k c plus a plus z का वैल्यू क्या है, z का वैल्यू है k a plus b and minus x है, तो x का वैल्यू क्या है, k b plus c। ठीक है स्टूडेंट्स, तो अभी देखिए ये पूरे में से आप के कॉमन ले सकते हैं, है ना? के कॉमन ले लिया तो यहाँ पर रह जाएगा सी प्लस ए, यहाँ पे रह जाएगा ए प्लस बी एंड यहाँ पे रह जाएगा b plus minus b plus c, ठीक है? समझ में आया यहाँ तक? अभी is equal to k c plus a plus a plus b और फिर ये ब्रैकेट से निकलेगा तो माइनस बी माइनस सी हो जाएगा, है ना? तो plus b minus b cancel हो जाएगा, plus c minus c cancel हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा? ए प्लस ए मतलब two a, two a into k, ये हो जाएगा टू ए के, ठीक है? ये हमारा y plus z minus x का वैल्यू आ गया, ठीक है? अभी ये क्या है? A by, इसको लेंगे हम लोग, ये जो है पूरा वैल्यू इसको लेंगे a by y plus z minus x is equal to a by, इसमें से वैल्यू पुट कर देंगे टू ए के, है ना? ये y plus z minus x तो हम अभी निकाला टू ए के, ये पुट कर देंगे तो ए ए कैंसिल हो जाएगा, ये क्या बचेगा? ये बचेगा वन बाई टू के, इसको दे दीजिए आप इक्वेशन वन, ठीक है? Now same way middle वाले टर्म का करते हैं। Now z plus x minus y, z plus x minus y, z का वैल्यू क्या है? Z का वैल्यू है k a plus b plus x का वैल्यू क्या है? k b plus c and y का वैल्यू क्या है? वो माइनस वाई है k c plus a। Same तरीके से इसमें से भी k common आ जाएगा, इधर अंदर पे रह जाएगा a plus b plus b plus c and minus c minus a। तो minus c plus c cancel, minus a plus a cancel, ये क्या आ जाएगा? ये आ जाएगा b plus b two b k, two b k, ठीक है। नाउ ये जो सेकेंड वाला टर्म है इसको उठाइए, ये क्या है? B by z plus x minus y, है ना? तो b by two b k, ये z plus x minus y का वैल्यू यहाँ पर हमने निकाला है ऑलरेडी, तो b b cancel, ये भी क्या आ रहा है? वन बाई टू के, ये हो गया इक्वेशन टू, ठीक है। ओके, नाउ एक और इक्वेशन लेते हैं, ये x plus y minus z इसको लेते हैं अभी। Now x plus y minus z, X का वैल्यू क्या है, k b plus c, फिर y, y का वैल्यू क्या है, k c plus a, and z, z का वैल्यू क्या है, माइनस z है, तो माइनस के ए प्लस बी, ठीक है। यहाँ पर लिख देता हूँ is equal to, देखिए अगर इसमें से k common लेता हूँ फिर से देखिए वही आएगा, k अगर कॉमन लेता हूँ तो यहाँ पे b plus c plus c plus a और ये माइनस ए माइनस बी, ठीक है। मैंने फर्स्ट वाले में पूरा कंप्लीट स्टेप पे दिखाया हुआ है, उसके बाद जहाँ पर भी हम कर सकते हैं थोड़ा बहुत, मैं जस्ट कोशिश कर रहा हूँ कि शॉर्ट रखने के लिए। तो ये c plus c क्या हो जाएगा, टू सी इंटू के, ये हो जाएगा टू सी के। अभी ये वाला एक्सप्रेशन उठाएँगे हम लोग, ये थर्ड वाला, ये क्या है, c by x plus y minus z, तो c by x plus y minus z का वैल्यू अभी निकाला है, ये रहा टू सी एक्स, तो two C, sorry two C x नहीं टू सी के, तो c c cancel one by two k, तो ये हो गया थ्री। अभी तीनों को कंपेयर कीजिए, इक्वेशन वन का ये वैल्यू आया है, इक्वेशन टू का ये वैल्यू आया है और थ्री का ये वैल्यू आया है, यानी कि क्या है, a, a by y plus z minus x, b by z plus x minus y and c by x plus y minus z, ये तीनों क्या है, इक्वल है। तो अभी हम क्या लिखेंगे, हम यही बात को लिखेंगे कि comparing equation one, two and three, comparing equation one, two and three, we get a by y plus z minus x is equal to b by z plus x minus y is equal to c by x plus y minus z, ठीक है, hence proved. And student एक चीज़ आपको ध्यान देना है, देखिए मैंने को जहाँ पर जैसा जगह मिला है मैंने उस हिसाब से किया, लेकिन आप जब सॉल्व करेंगे आप एक के नीचे एक के नीचे सीक्वेंस वाइज करेंगे, ऐसा नहीं कि एक यहाँ कर दिया, एक यहाँ कर दिया, एक वहाँ कर दिया। मैंने इसलिए डिफरेंट डिफरेंट कलर्स यूज़ किया है ताकि आप डिफ्रेंशिएट कर पाए कि कौन सा स्टेप पहले था कौन सा बाद में था। लेकिन आप जब कॉपी में सॉल्व करेंगे तो वो, अ, एकदम सीक्वेंस वाइज आप सीरियली करेंगे, ठीक है। तो ये था पहला क्वेश्चन आज का। अ, दिखने में फिर से वही, दिखने में बहुत बड़ा है, लेकिन अगर लॉजिकली अगर इसको हम करें तो बहुत ही इजीली सॉल्व हो जाता है, ठीक है। Now next question, if a by q minus r is equal to B by R minus P, question ये दिया हुआ है आपके कॉपी में नोट कर सकते हैं आप, is equal to C by P minus Q, then find the value of P A plus Q B plus R C. और ये भी पहले आ चुका है क्वेश्चन, ठीक है। सॉल्व करते हैं इसको, इसको भी आ, उसी तरीके से सॉल्व करेंगे जैसा अभी अभी हमने आ, पिछला वाला क्वेश्चन सॉल्व किया था। हम ये is equal to क्या ले लेंगे, K, let A by Q minus R is equal to B by R minus P is equal to C by P minus Q, इसको is equal to के ले लेंगे। तो ऐसा करने से हमको यहाँ से ए बी सी का वैल्यू मिलेगा। तो ए का वैल्यू क्या होगा स्टूडेंट्स, ए का वैल्यू होगा K into Q minus R, है ना। बी का वैल्यू क्या होगा, बी का वैल्यू होगा K into R minus P and C का वैल्यू क्या आएगा, C is equal to K into P minus Q. ये हमको, ये अगर के, इसको अगर is equal to K assume करते हैं तो ऐसा हमको ए बी सी का वैल्यू मिलेगा। नाउ जो गिवन एक्सप्रेशन है वो क्या है, P A, P A plus Q B plus R C, है ना। तो P into ए का वैल्यू क्या है वो पुट कर देंगे K into Q minus R plus Q into B का वैल्यू क्या है K into R minus P, C का वैल्यू क्या है, यहाँ पे आर सी है ना, तो पहले आर लिखेंगे और उसके बाद सी का value K into P minus Q, ठीक है। अब ये तीनों एक्सप्रेशन में देखिए, ये तीनों में से के को मैं कॉमन ले सकता हूँ, के को मैंने कॉमन ले लिया तो क्या बच रहा है, P into Q minus R plus Q into R minus P plus R into P minus Q, है ना। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में क्या कीजिए कि मल्टीप्लाई कर देते हैं इसको, P से Q, P Q minus P R plus Q R minus Q P plus P R plus minus minus Q R, ठीक है, प्लस पी आर, अच्छा ये प्लस पी क्यू और ये माइनस पी क्यू, ये कैंसिल हो जाएगा, है ना, minus P R plus P R ये भी cancel, plus Q R minus Q R, wow तो जीरो हो गया। के इंटू ये क्या हो गया जीरो, तो के इंटू जीरो जीरो, इसका आंसर क्या है जीरो। इसका मतलब P A plus Q B plus R C, इसका जो वैल्यू होगा वो होगा जीरो, ठीक है।
अभी हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। तो ये है next question, x by L M minus N square is equal to y by M N minus L square is equal to z by N L minus M square. तो हमको प्रूव करने के लिए बोला है कि L X plus M Y into N Z is equal to zero. तो ऑलमोस्ट क्या एकदम पिछले वाला क्वेश्चन की तरह है, इसको थोड़ा स्क्वायर स्क्वायर लगा के थोड़ा डिफरेंट टाइप बनाने का कोशिश किया गया, बट क्वेश्चन सेम वही उसी तरीके का है। देखिए इसको हम लोग मान लेते हैं कि let x by L M minus N square is equal to Y by M N minus L square is equal to Z by N L minus M square is equal to K. तो इसमें से x का वैल्यू क्या आ जाएगा, x is equal to हो जाएगा k into L M minus N square, y का वैल्यू क्या हो जाएगा k into M N minus L square and z का क्या वैल्यू हो जाएगा, z is equal to हो जाएगा k into N L minus M square. ठीक है, ओके। तो अभी ये एक्सप्रेशन ले लीजिए, L X plus M Y plus N Z. हम्म, तो L इंटू एक्स का value K L M minus N square plus M into Y का value K M N minus L square plus N Z का वैल्यू क्या है K N L minus M square. ये हमने यहाँ से वैल्यूज उठाया। सेम वे देखिए के कॉमन आएगा, तो के को मैंने कॉमन ले लिया, क्या बच रहा है L L M minus N square plus M M N minus L square plus N N L minus M square. ठीक है, नाउ ये L into L M ये हो जाएगा L square M minus L N square, फिर M into M N ये हो जाएगा M square N minus M L square, फिर plus N square L minus M square N. हमने क्या किया, जस्ट मल्टीप्लाई किया। ठीक है, अभी देखिए तो एल स्क्वायर एम प्लस और एल स्क्वायर एम माइनस ये दोनों कैंसिल हो जाएगा, minus L square N sorry minus L N square plus N square L, ये कैंसिल हो जाएगा, plus M square N minus N square N, तो ये तो is equal to zero हमको प्रूव करने बोला था। देखिए is equal to zero proof करने के लिए बोला था, is equal to zero, hence proved, है ना। टाइप बिल्कुल पिछले वाले क्वेश्चन की तरह ही था, थोड़ा बहुत वैल्यूज चेंज किए हुए थे इसमें, ठीक है स्टूडेंट्स। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। ओके, तो क्वेश्चन में बोला है if X by X A plus Y B plus Z C is equal to Y by Y A plus Z B plus X C is equal to Z by Z A plus X B plus X C and X Y Z is not equal to zero, then show that each ratio is equal to one by A plus B plus C. Okay, यानी कि ईच रेशियो इसमें पूछा है। अच्छा, तो हम एक प्रॉपर्टी है, मैं आपको बता देता हूँ अगर आपको पता नहीं है तो, इसको हम एडेंडो भी बोल सकते हैं, ठीक है। ये प्रॉपर्टी क्या है कि मान लीजिए if A by B is equal to C by D is equal to E by F, ये थ्री डिफरेंट रेशियोज है, ये इक्वल है, तो ये तीनों का जो रेशियो होगा वो क्या होगा, then the value of each ratio is, हम क्या कर देते हैं, सिर्फ numerator numerator denominator denominator add कर देंगे बस, A plus C plus E by B plus D plus F, ठीक है। ये प्रॉपर्टी को हम यूज़ करेंगे। सॉल्यूशन करने से पहले अगर आप ये प्रॉपर्टी को लिख देते हैं तो इससे अच्छा बात और कुछ नहीं हो सकता, और लिखने प्रॉपर्टी लिखना बहुत अच्छा बात होता है, ठीक है। तो यही प्रॉपर्टी इसमें हम यूज़ करने वाले हैं सॉल्व करने में। तो देखिए कैसे हम इसको यूज़ करते हैं। यहाँ पर भी देखिए A by B, B C by D is and E by F के जगह पे जो वैल्यूज़ दिया हुआ है उसको लेके जस्ट हम क्या करेंगे, ऐड कर देंगे, और ऐड करने के बाद जो क्वेश्चन में जो वैल्यू दिया हुआ है उसको लेके आने का कोशिश करेंगे, वो आ जाता है तो हमारा आंसर बन जाएगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। क्या दिया हुआ है पहले क्वेश्चन में जो दिया हुआ है उसको लिख लीजिए, x by X A plus Y B plus Z C is equal to Y by Y A plus Z B plus X C is equal to Z by Z A plus X B plus Y C. So each ratio is equal to क्या हो जाएगा, Using the above property numerator को ऐड करेंगे। X plus y plus z and denominator सबको ऐड कर देंगे। X A plus y B plus z C plus इसमें y B plus z B plus x C plus z A plus x B plus y C ठीक है? तो इसमें ऊपर में वन रहना है। That means किसी भी तरीके से एक्स वाई जेड को हमको यहाँ से कैंसिल करना है। तो एक्स वाई जेड को कैंसिल करना है ए बी सी तो हम यहाँ से एक काम करिए कि जो ए ए वाले टर्म है उसको एक साथ करिए। वन बाई जितने ए ए वाले टर्म बी बी वाले टर्म एंड सी सी वाले टर्म तो ये एक्स ए हो गया एक प्लस और कहाँ पर ए है? आ, ये भी ए है वाई ए तो Y A plus Z A फिर बी वाले को एक साथ कीजिए Y B plus Z B और यहाँ से ये एक्स बी फिर सी वाले को एक साथ कीजिए Z C X C Y C है ना? अब ये आंसर आने वाला है। देखिए, ये तीनों में से ए कॉमन ले लीजिए तो क्या बचेगा? X plus y plus z ये तीन में से हमने ए कॉमन लिया है। फिर ये तीन में से बी कॉमन ले सकते हैं तो यहाँ पर भी y plus z plus x है तो इसको अरेंज करके मैं ऐसे लिख सकता हूँ x plus y plus z ये तीन में से c common आएगा तो इधर पे भी x plus y plus z बचेगा। ठीक है? Now is equal to one by sorry one नहीं, यहाँ पर हम गलत कर दिए। यहाँ पे होना चाहिए x plus y plus z क्योंकि अभी तक ये x plus y plus z ही है ऊपर में। यहाँ पर भी x plus y plus z, x plus y plus z। तभी देखिए यहाँ पर x plus y plus z, यहाँ पर भी x plus y plus z, यहाँ पर भी x plus y plus z, तो इसका मतलब ये कॉमन आ जाएगा x plus y plus z। यहाँ पर क्या रह गया a plus, यहाँ पर रह गया b एंड यहाँ पर रह गया c, तो ये कैंसिल कर दिया। ठीक है, ये तो हम चाहते थे। तो ऊपर में रह गया वन, नीचे रह गया a plus b plus c, यही हमको प्रूफ करना था, हेंस प्रूफ्ड। ठीक है, देखिए यही प्रूफ करना था।
आ गया ना। तो इसमें ये प्रॉपर्टी जो बताया मैंने, अगर आपको पहले से पता था तो बहुत अच्छा बात है, नहीं अगर पता था तो ये प्रॉपर्टी एकदम ध्यान में रहना चाहिए कि अगर तीन रेशो अगर बराबर है तो उन सभी का रेशो, इसका मतलब क्या होगा, उनका न्यूमरेटर्स एंड उनका डिनोमिनेटर सम करके जो वैल्यू होगा वो होगा उनका रेशो। ठीक है, now next question करते हैं। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, if a by b plus c is equal to b by a plus c is equal to c by b plus a and a plus b plus c not equal to 0, uh, then show that a is equal to b is equal to c. Okay, मतलब a b c तीनों इसमें बराबर है, ये हमको प्रूफ करना है। अच्छा, तो इस क्वेश्चन में भी हम, अ, इससे पहले जो इस पहले वाले क्वेश्चन में जो प्रॉपर्टी यूज़ किया था वही प्रॉपर्टी यूज़ करेंगे। यहाँ पर a by b plus c is equal to b by a plus c is equal to c by b plus a दिया हुआ है ना। सो ईच रेशो, इसका हर एक रेशो क्या हो जाएगा, a plus b plus c by b plus c plus a plus c plus b plus a, मतलब a plus b plus c by a plus a two a, b plus b two b, c plus c two c. तो ये is equal to हो जाएगा a plus b plus c by two, अगर कॉमन आ जाता है तो a plus b plus c cancel is equal to one by two, यानी कि each ratio is equal to one by two. इसका मतलब एक एक करके a by a by b plus c ये is equal to one by two होगा। अगर ये is equal to one by two हुआ, इसका मतलब क्या होगा, अगर क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो क्या मिलेगा, b plus c is equal to two a, है ना, b plus c is equal to two a मिल जाएगा। ओके ठीक है, इसको यहाँ तक रखो, आगे की चीज़ करते हैं थोड़ा सा। फिर हम इसको ले लेते हैं b by a plus c, ये भी is equal to one by two, उनकी हर एक रेशो वन बाई टू का बराबर है। तो यहाँ से हमको क्या मिलेगा, आ, यहाँ से मिलेगा a plus c is equal to two b, ठीक है, एंड एक और लेते हैं जो लास्ट वाला है, c by b plus a. C by b plus a is equal to one by two, तो यहाँ से मिलेगा क्या, b plus a is equal to two c. ठीक है, हमको, अ, a plus b plus a is equal to b is equal to c show करना है। अच्छा देखिए, इसके दोनों साइड में एक एक करके फिर बताता हूँ, ये मैं कंपेयर करके इसीलिए कर रहा हूँ ताकि समझ में आ जाए। इसके दोनों साइड में अगर ए ऐड कर देते हैं तो ये क्या बन जाएगा, a plus b plus c is equal to three a. ठीक है, और ए क्यों ऐड किया, क्योंकि बी प्लस सी है, ए बी सी कंप्लीट करने के लिए। यहाँ पर ए प्लस सी है तो इसके दोनों साइड में बी ऐड कर देता हूँ, तो adding b on both the side क्या मिलेगा, a plus b plus c is equal to, two b पहले से है, ये हो जाएगा थ्री बी। उसी तरह से इसमें बी और ए है पहले से, सी ऐड कर देते हैं, a plus b plus c is equal to three c. ठीक है, अब ध्यान दीजिए थोड़ा सा, इसमें हम, इसमें हमको क्या मिला, ये वन, ये इक्वेशन टू और ये जो इक्वेशन है ये है इक्वेशन थ्री। तीनों इक्वेशन को कंपेयर करके आप सोचिए दिमाग में कि क्या मिला है। Comparing equation one, two and three we get one, two और थ्री, तीनों कंपेयर क्या मिला, देखिए तीनों क्या है, ए बी सी का value A B C is equal to three है, ये भी है ए बी सी का value A B C is equal to three b, A B C is equal to three a, A B C is equal to three b and A B C is equal to three c. तीनों ए बी सी का वैल्यू है। इसका मतलब क्या हुआ कि three a is equal to three b is equal to three c. अब इसमें थ्री कैंसिल हो जाएगा, तीनों में आ रहा है, तो therefore a is equal to b is equal to c. यही प्रूफ करने के लिए बोला था ना, so that a is equal to b is equal to c, proved हो गया, हेंस प्रूफ। तो इसमें भी हमने ये वाला प्रॉपर्टी जो यूज़ किया था ईच रेशो वाला, ये बहुत इंपॉर्टेंट था। अगर किसी को ये पता नहीं है तो फिर ये क्वेश्चन उसके लिए बहुत मुश्किल हो सकता है। ठीक है, तो ये आज के क्लास का क्वेश्चंस था एंड ये कुछ क्वेश्चन आपको घर में प्रैक्टिस करने के लिए क्वेश्चंस को लिख लीजिए एंड अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए। रिलेटेड क्वेश्चन है जो अभी हमने किया था उसी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन दिए हैं। अ, अब तक के जितने भी क्वेश्चन हमने किए हैं सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है।
हर क्वेश्चन अगर यही क्वेश्चन आप कर लेते हैं तो आपको और कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा बोर्ड एग्जाम का प्रिपरेशन के लिए। और भी क्वेश्चन हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे RATIO AND PROPORTION का, ठीक है। और तब तक जो भी क्वेश्चन मैंने दिए हैं उनको अच्छे से एक और बार आप प्रैक्टिस कीजिए, एंड जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना आप जो है इसमें आपका जो कैपेबिलिटी है वो इम्प्रूव होगा, ठीक है। तो इस क्लास में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you, take care, bye bye.